नमस्कार दोस्तों, मैं अमित कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से अपने YouTube channel rare facts में। दोस्तों बात बात हम करेंगे आज honey singh के बारे में। जी हाँ दोस्तों, honey singh भारत के एक संगीत निर्माता, गायक, फिल्म अभिनेता और rapper है। honey singh भारतीय नौजवानों के बीच सबसे पसंदीदा सिंगर है, ये हम कह सकते हैं। honey singh को yo yo honey singh के नाम से जाना जाता है। honey singh का जन्म 15 मार्च उन्नीस सौ तिरासी को पंजाब के होशियारपुर में एक सिख परिवार में हुआ है। दुनिया भले ही honey singh को honey singh के नाम से जानती हो, लेकिन इनका असली नाम Hirdesh Singh है। honey singh ने recording artist के तौर पर करियर शुरू किया था। honey singh ने ट्रिनिटी स्कूल ऑफ यूके से म्यूज़िक की पढ़ाई पूरी की है। साल 2000 में वह बारहवीं पास किए, उस समय वह दिल्ली में रहते थे। बचपन में honey singh को पढ़ाई बिल्कुल पसंद नहीं थी और इस कारण वह कई बार घर से भाग भी चुके थे। अपने स्कूली दिनों से ही honey singh अमोल पालेकर की ज़बरदस्त मिमिक्री किया करते थे। honey singh हमेशा से फास्ट ड्राइविंग के शौकीन रहे हैं। 2003 में भारत ने पाकिस्तान को क्रिकेट विश्व कप में हराया था, तब honey singh के पास वैगन वैगनार कार थी, जिसे इन्होंने खुशी के मारे सड़कों पर खूब तेज़ दौड़ाया था। एक बार दिल्ली में वार ऑफ डीजे के नाम से एक कॉन्टेस्ट आयोजित हुआ था, इनमें honey singh ने हिस्सा लिया और दूसरा स्थान हासिल किया था। इसी के बाद से honey singh के करियर की शुरुआत हुई। आज कोई भी पार्टी हो, त्यौहार हो, honey singh के गाने के बिना वो अधूरे ही रहते हैं। सभी का ये मानना है कि honey singh अपने नाम के पहले यो यो खुद को एक नया नाम देने के लिए लगाते हैं, लेकिन असल में इसका मतलब है your own, आप सभी का। यो यो ने अपनी एक्टिंग की शुरुआत एक पंजाबी फिल्म मिर्जा से की थी, जिसमें ये गैंगस्टर की भूमिका में थे। honey singh द्वारा गाना गाया गया लक 28 कुड़ी दा बेहतर बहुत पॉपुलर हुआ था और इसके चलते यह गाना बीबीसी डाउनलोड चार्ट्स में नंबर एक पर रहा। honey singh ने बॉलीवुड फिल्म मस्तान में एक गाना गाने के लिए सत्तर लाख रुपए की फ़ीस ली थी और इसके बाद honey singh बॉलीवुड में सबसे ज़्यादा फीस लेने वाले गायककार बन गए थे। honey singh शादीशुदा है, लेकिन इनकी पत्नी हमेशा लाइमलाइट से दूर रहती है। honey singh के पत्नी का नाम शालिनी सिंह तलवार है और वह एक चार्टर्ड अकाउंटेंट है। honey singh का कहना है कि वे अपने कुछ पर्सनल चीज़ों को हमेशा पर्सनली रखना चाहते हैं। honey singh ने सबसे पहली बार अपनी पत्नी को इंडियाज़ रॉकस्टार नाम के एक टीवी शो के जरिए दर्शकों से रूबरू करवाया था। honey singh बाईपोलर नाम के एक डिसऑर्डर से ग्रसित है। खबरों के मुताबिक honey singh की यह हालत वृक्ष और शराब की लत की वजह से हुई थी। honey singh का एल्बम इंटरनेशनल विलेजर अब तक सर्वोच्च कमाई करने वाली एक पंजाबी एल्बम है। honey singh के कई गानों पर विवाद भी हुआ है और कहा जाता है कि ये दोस्ती के बहुत पक्के हैं। honey singh गाना गाने के अलावा गाने में बात भी कर लेते हैं। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं दोस्तों एक नई वीडियो में बड़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।